हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं दोस्तों कि इलेक्ट्रिक का शोरूम दोस्तों कितने पैसे से स्टार्ट किया जा सकता है या इलेक्ट्रिक का स्टोर कितने पैसे से स्टार्ट किया जा सकता है, इसका बिज़नेस कैसे किया जा सकता है, पूरा इसी के बारे में दोस्तों आज हम जानने वाले हैं। जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इस तरह से जो अगर आप भी एक इलेक्ट्रिक शोरूम खोलना चाहते हैं तो कितना पैसा लगेगा, मीडियम से मीडियम में आप कितने पैसे से स्टार्ट कर सकते हैं और कितना आमदनी होता है और कौन से जगह पे खोलना चाहिए और किस तरह से सेल करना चाहिए, पूरा दोस्तों डिटेल्स हम समझने वाले हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो में पूरा बने रहिए, मैं बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाने वाला हूं कि आप एक इलेक्ट्रिक स्टोर कितने पैसे से आप स्टार्ट कर सकते हैं। नॉर्मल से दोस्तों बहुत हाई फाई का बात नहीं करेंगे, मीडियम रेंज में आप कितना पैसा लगाएंगे और कितना आप कमा सकते हैं और कैसे आपको सेल करना है और किस जगह पे खोलना है, तो इसी के बारे में दोस्तों पूरा जानेंगे। तो वीडियो में पूरा अंत तक बने रहिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि इलेक्ट्रिक शोरूम का बिजनेस कितने से स्टार्ट किया जा सकता है। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले जान लेते हैं कि कितना खर्च आएगा एक इलेक्ट्रिक शोरूम स्टार्ट करने में। उसके बाद जानेंगे कि कौन कौन सा आइटम हमको पहले लेना चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों बात करें कि कितना खर्च आएगा एक इलेक्ट्रिक शोरूम स्टार्ट करने में। खर्च की बात करेंगे दोस्तों तो 10 लाख रुपए से आप एक इलेक्ट्रिक शोरूम स्टार्ट कर सकते हैं। और कौन कौन सा आइटम लेना चाहिए, आइटम का मैं लिस्ट आपको बताने जा रहा हूं जो आप नोट कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि 10 लाख रुपए में कौन कौन सा आइटम सबसे पहले आपको खरीदना है। सबसे पहले हम बात करेंगे फ्रिज का। फ्रिज आपको कम से कम 1 लाख रुपए का आपको फ्रिज खरीद लेना है, ठीक है, जो आपको होलसेल में 9000 रुपये से स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद बात करेंगे कि 1 लाख रुपए में आपको कूलर खरीद लेना है, जो आपको होलसेल में 1500 से लेकर के 2000 रुपये से स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद जानेंगे कि 1 लाख रुपए में वॉशिंग मशीन खरीद लेना है, जो आपको 7000 रुपये से 6000 रुपये तक स्टार्ट हो जाता है होलसेल में। ये दोस्तों 3 लाख रुपए तक का ये आइटम हो गया। उसके बाद जानेंगे दोस्तों कि 1 लाख रुपए में एलईडी टीवी या एलसीडी टीवी जो आता है उसको कम से कम आपको 1 लाख रुपए में उठा लेना है, जो आपको होलसेल में 2000 रुपये से स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद जानेंगे कम से कम 1 लाख रुपए का आपको सीलिंग फ़ैन और फराटा फ़ैन, इस तरह के जितने फ़ैन आते हैं 1 लाख रुपए में आपको ये सब भी ले लेना है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका 5 लाख रुपए का दोस्तों ये आइटम हो गया। तो 5 लाख का आपका ये आइटम हो गया, 5 लाख का लिस्ट तैयार हो गया। और 5 लाख रुपए जो आपके पास बचा है उसमें कौन कौन सा आइटम लेना है इसके बारे में जान लेते हैं। तो 1 लाख रुपए में आपको मिक्सर, इंडक्शन चूल्हा और प्रेस, ये 3 आइटम आपको मिला करके मिक्स करके 1 लाख रुपए में आपको ले लेना है।
अब आपका छः लाख का लिस्ट तैयार हो चुका है और आपके पास चार लाख रुपए जो बचा है उसमें कौन कौन सा आइटम लेना है इसके बारे में जान लेते हैं। तो आपको तीन लाख का रनिंग आइटम उठाना है, जैसे वायर हो गया, प्लग हो गया, टेप हो गया, होल्डर हो गया, स्यू सॉकेट हो गया, इस तरह के आइटम भी आपको रखना है जो तीन लाख रुपए में आपको ये सारे आइटम उठा लेना है। तो नौ लाख का आपका लिस्ट तैयार हो चुका है और एक लाख रुपए आपके पास में रखना है ताकि कोई भी सामान घटे बढ़े तो उसको ले आने के लिए आपको रिजर्व में एक लाख रुपए आपके पास चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना इलेक्ट्रिक शोरूम का बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं। और दोस्तों कैसे सेल करना है इसके बारे में अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों आशा करते हैं कि समझ गए होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।